गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स वेलकम तू शॉर्टकर्ट आज हम करने जा रहे हैं क्लास 9 की मैट्स की बुक में से चैप्टर नमबर वन नमबर सिस्टम्स नाम है चैप्टर का नमबर सिस्टम्स तो यह चैप्टर की एक्सराइज शुरू करने से पहले कुछ चीजें जो हमारे लिए जानना बहुत ही जरूरी है और वो चीजें जो है पहले उनके ऊपर फोकस कर लेते हैं उनको जान लेते हैं जैसा कि आप जानते हैं एक टरम हम सुनते आ रहे हैं नाम वाट अर नैचरल नमबर सिस्टम्स आप सब लोग चानते होंगे बढ़ फिर मैं बता यहां पर natural numbers कहा जाता है जो number 1 से शुरू होते हैं और end तक जिनका कोई end ही नहीं है यह so on आगे जाते रहते हैं यह आगे निरंदतर बढ़ते रहते हैं तो ऐसे numbers जो 1 से शुरू होते हैं अपको यहां पर याद क्या रखना है जो 1 से शुरू होते हैं उनको हम natural numbers कहते हैं तो whole numbers किन को कहा जाते हैं whole जैसे कि whole का मतले होता है complete full जिसमें सब कुछ आ जाए तो whole किसको कहा जाते है whole number यानि कि ऐसे numbers जिसमें हमने numbers तो सारे ले लिए हैं आप one से लेके last तक लेकिन हमने zero को छोड़ दिया था तो जब हम zero को भी इसमें शामिल कर लेते हैं तो ये बन जाते है whole numbers that means natural numbers में zero नहीं होता है लेकिन whole numbers में zero included रहता है तीसरे तरह कि जो numbers के बारे में हम जानना चाहेंगे वो है integers यह आप class 56 में करके आए हैं पहले integers के नहीं कहा जाता है ऐसे numbers जब हमने देखा कि जब numbers को हम इस तरफ आगे बढ़ा सकते हैं that is positive way में यानि कि 1,2,3,4,5,6,7,8 और 0 से शुरू करके वैसी हम negative way में इनको याद रख सकते हैं यानि कि इनको हम left side में भी आगे बढ़ा सकते हैं लेकिन हाँ left side में आगे बढ़ते हुक्त हमें ध्यान का रखना है यानिकि 0 जो बीच में है वो इनको डिवाइड करने का काम करता है और 0 के right side जो रहते हैं numbers वो positive integers रहते हैं और 0 के left side जो रहते हैं वो negative integers रहते हैं तो integers मतलब जिसमें negative, positive और 0 ये सब numbers included हैं उनको हम integers कहते हैं आगे हम जानेंगे प्राइम numbers के बार में बहुत सारे बच्चे जो 10th का exam दे रहे होते हैं उनको नहीं ध्यान होता है कि what is a prime number बहुत बार हमारे जो चक्टर है probability उसमें पूछा जाता है कई बार कि prime numbers से related कोई नो को इस सम आ जाता है अब पच्चों को पता ही नहीं होता है प्राइम number कोन से तो prime number अब ऐसा नंबर जो सिर्फ दो ही number से divide होता है कौन से दो number से एक one से तो ढूला होता है दूर कौन से दूर दूर02 इझे गेज्सके टेबल में आता है वह वाल के टेबल में आता है वह वण की टेबल में तो साले ही नंबरोन आते हैं और फ्रीन और इसके साल इम А्थ है कि ढूल तर्टीन के टेबल में आ गया और थर्टीन वन जा थर्टीन के टेबल में इसके इलावा कोई टेबल किसी को आता है जिसमें थर्टीन आता हो नहीं हम किसी को हम कोई भी ऐसा टेबल नहीं जानते हैं जिसमें थर्टीन आता हो ऐसे नंबर जो वन से और से खुद से ही से जो डिवाइड हो सकते हैं जैसे कि हमने देखा तो प्राइम नम्बर्स क्या थे जो दो नम्बर से ही डिवाइड होते हैं एक खुद से डिवाइड होते हैं लेकिन कुछ नम्बर्स ऐसे होते हैं जो इनके इलावा भी किसी नम्बर से डिवाइड होते हैं जैसे कि 4 ले लि लेड़े लिए 1 6 6 23 6 3 2 6 6 6 6 6 6 6 6 4 डेबल के नदर आ रहा है 8 ले लिए 1 8 8 2 4 8 3 के डेबल नहीं आता है 4 के डेबल में आता है 4 2 जाए 4 जाए 8 8 फिर यह 4 डेबल में आ रहा है तो ऐसे नमबर जिनके आणिके दो से ज़्यादा दिविजर और यहाल कि दो से ज्यादा वो जिते दिवाonders चुकर हम कहते हैं का अब बात करें इंस तुस ताहजुए जिसको आप डिवाइड करेंगे तू से जैसे कि आप ले लिए 100, 100 को जब 2 से डिवाइड करेंगे, तो नीचे क्या बचेगा? जीरो और ऊपर महारा आँशराएगा 50, यानि कि 50 pairs बन जाएंगे, तो ऐसे numbers जो नीचे Zero जोड के pair हो जाएं, अनि कि टू से डिवाइड हो जाएं करेंके तो तू से डिवाइड होकर answer जिरो आजाए uh कोई ले लिए लिए गोजाएगे, तो जोसे डिवाइड हो जोड जाएं तो आप 3 को 2 से डिवाइड करें कि तो रिमेंडर 1 बच जाएगा तो हम इनको कह सकते हैं एक में बनते हैं और आप यह थी बच चीजी अब चलते हैं इस चेप्टर से जोड़े एक चीजों की तरफ किने कहा जाता है अब ऐसे नंबर्स हमने देख लिए यह तो सब हमें पता लग गया बीचे वाली की बात करें रिमेंडर की रिमेंडर जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए इसका मतलब कि कोई भी नंबर ले लीजिए आप जैसे की 3 by 2 4 by 6 7 by 5 इनके ऐसा कोई भी नंबर जो अपोन में हो बटा वाली संख्या में हो उसको रेशनल नंबर कहते हैं लेकिन इसकी एक ही कंडिशन बताई गई है वो ये बताई गई है कि क्यों जीरो नहीं होना चाहिए अब इसको मैं आपको डिफाइन करके बताता हम देखे क्यानि कि कंडिशन जो है ये नहीं होनी चाहिए 0 by 7 या फिर 7 by 0 इन में से कौन सा रॉंग है परी कौन सा रेशनल नहीं है येस इसमें जो रेशनल नंबर नहीं है वो है हमारा मैंने जैसे बताए कि क्यों 0 नहीं होना चाहिए यानि कि नीचे 0 नहीं होना चाहिए यानि कि ये नंबर जो है ये रेशनल नंबर नहीं है क्योंकि आप क्यों की जगा पर 0 नहीं होना चाहिए उपर 0 हो तो चले तो ऐसा कोई भी नंबर जो अपन में मैंने कि बटा की संख हमें हो और नीचे 0 ना हो उसको हम rational number कह सकते हैं इसके और भी कुछ पैचाने हैं जैसे कि आप ऐसे numbers को कैसे जान सकते हैं देखिए इनको जब आप divide करोगे जब इनको divide किया जाता है तो यह number जो है दियार non-terminating non-terminating का मतलब होता है कि इनका कोई अंतनी होता है यह चलते ही रहते हैं आगे and repeating यह number non-terminating होते हैं और repeating होते हैं जैसे कि example अमने लिया 1 by 3 1 by 3 को जब आप divide करोगे क्योंकि 3 1 अंदर रहेगा इस तरीके से देखिए 1 और 3 तो इस तरीके से आगे चलता ही रहेगा तो हमारा answer आता रहेगा 0.33333333 and so on होत लंबा तक जाएगा इसका गया नहीं आने वारा जब भी हम answer निकालेंगे वहाँ पर फिर 0 लगके फिर 10 हो जाएगा फिर 3 से डिवाइट हो फिर 10 हो जाएगा फिर 3 से डिवाइट हो जाएगा फिर 3 से डिवाइट हो जाएगा तो हम कहा सकते हैं कि जो rational numbers होते हैं द्यार non-terminating and repeating यहां पर देखिए तव serves । को सा लगल मुता हिं एट रेशनर नंबर हमनको कहते हैं जो rational नहीं है कोई भी number को देख घप पता लग जाएगे पिर तो вр喜्aka नहीं है और अगर रोगए नहीं है तो वो irrational है irrational numbers के अंदर ज्यादा तर जो रूट वाले आते हैं अंडर रूट वाले जो बोलिये जाते हैं यानि कि rational number के इलावा जितने भी number बचे उनका इर्रेशनल में ले सकते हैं इर्रेशनल नंबर भी non-terminating होते हैं बड़ दियार non-repeating irrational numbers जो होते हैं वो non-terminating होते हैं लेकिन वो non-repeating भी होते हैं यानिकि वो repeat नहीं होते हैं तो यह हमारे दोनों rational और irrational बहुत सारे numbers के बारे में आज पड़ा अब हम चलते हैं real numbers की तरफ हमारा last topic है आप रियल numbers रियल numbers कौन से होते हैं rational और irrational को मिला दिया जाए तो बनते हैं real numbers यानि कि कुल मिला के हमके तो सारे नंबर से वो real numbers में आ जाते हैं सारे ही numbers real numbers में आ जाते हैं अब rational की बात करें तो rational के अंदर क्या आता है natural whole integer prime composite even old यह सब मिला के आ जाते हैं कहां पर यह सब मिला कर rational number बना देते हैं इसका मतलब rational number में यह सब आ जाते हैं और rational number real number में आ जाता है और irrational number है वो भी real number में आता है तो सारे number इन सब को मिला करे हम एक bag बहर देते हैं और उस पूरे bag टैग लगा देते हैं रियल numbers का वसके अंदर rational भी आ गए irrational भी आगए रिष्णनल के अंदर यह सारे आ गए यह अनि कि कुल मिला के सब numbers को हम साथ में लेशनल नमबर या तो बन जाते हैं real numbers तो सारे numbers real numbers है यांग हम कह सकते हैं कि all rational and irrational numbers are real numbers but क्या सारे real numbers rational number है क्या सारे real numbers irrational numbers है नहीं all rational numbers are real numbers all irrational numbers are real numbers but all real numbers are not rational numbers and all real numbers are not irrational numbers तो ये था हमारा वीडियो, इतनी चीज आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जानी चाहिए फिर हम करते हैं इसकी exercise number 1.1 यहाँ पर पूछा गया है Is 0 a rational number? Can you write it in the form of PQ? Where P and Q are integers and Q is not equal to 0 क्या 0 एक rational number है? Obviously 0 is a rational number, हम 0 को एक rational number कह सकते हैं 0 को हम इस form में लिख सकते हैं, 0.1, 0.2, 0.3 इस तरह किसे लिख सकते हैं तो हमारा rational number की एक ही demand होती है कि नीचे 0 नहीं होना चाहिए, उपर लगा सकते हैं So we can say that 0 is a rational number दूसरा question आप आप देखिए इसमें पुछा गया है, find 6 rational numbers between 3 and 4 तीन और 4 के बीच में हमें कुछ rational numbers ढूणने हैं क्या ढूणने है, rational numbers अब यह जो formula नहीं दिया है यह भी ठीक है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कैसे करना इसको में पहली बात, कितने rational numbers ढूणने हैं, 6 6 rational numbers ढूणने हैं पहले तो देखिए हम 3 और उसके नीचे 1 लगा देंगे और दूसरी दरफ है हमारा 4, 4 के नीचे भी 1 लगा देंगे तो 3 by 1 और 4 by 1 हो गया, इससे कोई फरक नहीं पड़ता है अब हमें rational numbers कितने ढूणने हैं, 6 6 rational numbers ढूणने हैं, तो हम 7 लेगे जितने rational numbers ढूणने होते हैं, उससे एक ज्यादा लेना चाहिए ताकि बीच के सारे numbers हमको मिलने हैं अगर हम 6 लेंगे, तो पूरे 6 rational numbers पर नहीं आएंगे तो 5 ही मिलेंगे, इसलिए हम 7 से इसको multiply करें 7 rational numbers लेंगे हम, जैनि कि 6 बुचे गये तो 7 लेंगे तो इसको ऊपर 7 से multiply करें और नीचे भी 7 से multiply करें वैसे ही यहाँ पर भी ऊपर भी 7 से multiply करें और नीचे भी 7 से multiply करें तो दोनों का answer क्या आजाएगा देखिए, 7 रीजा 21 तो 21 बटा 7 दूसरी तरफ हमारा आगया, 7 चुक है 28, 28 बटा 7 अब इनके बीच में सबसे important चीज रहती है कि हमारा denominator सेम होना चाहिए तो दोनों 77 है, इस कारण से इन दोनों के बीच के नंबर लेते हैं 21 by 7 है, 21 by 7 के बाद आता है 22 by 7, 23 by 7, 24 by 7, 25 by 7, 26 by 7, 27 by 7 यह कितने होगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह 6 rational numbers होगे अब इसके बाद अगर आप 8 लें, 28 by 7 लेंगे तो यहां पर दिया गया है, तो हमें उनके बीच between बोला गया है तो between मतला हम इन दोनों को छोड़ तर उसके बीच में लेंगे, इसलिए हम यहां पर 6 पूछा गया था, तो हमने 7 से multiply किया क्योंकि यह बता लगा, अगर हम यहां पर 6 लेते, तो 6 ती 18 होता, यहां पर 4 चिके 24, 18 और 24 होता, 18 और 24 की बीच में कितना निकलता, 19, 20, 21, 22, 23, 5 नमबर साथ हैं, इसलिए हमने यहां पर 6 लिया है, अगला सम देखिए, 5 फाइं 5 नमर्स बीट्विं 3 वाइव फाइव एड 4 वाइव, बीचाओ यहां पर कितने रेश्न नमर्स हैं, 5 पूछा गया है, कितने वाइव, तो 5 हैं, तो हम किस से multiply करेंगे, 6 से, ठीक है, मैंने जैसे आपसे आपको बताया कि जितना पूछा जाए उस से हमें ए देलगा थो क्याते आपधर हो गया हैं नो wenेटर जो आख टाग्षप्णतब में नहींड में क्या थे का अंट सारा से आगे काउंट करें 19 32 19 20 21 22 तो 19 बटा 30 से लेके 23 बटा 30 तर 5 रेशनल नंबर आपको मिल जाएंगे किया है यहां पर इन्होंने कैसे दिया हो है उन्होंने अपने इसाब से भी निकाला है चलिए नयुक्त और आपको यह भी बता दूओ कि 2 इन में याना कि यह जो दो नंबर साथ देख लाएं इनके बीच में इन फाइनाई ट्रेश्टेल मुझे हैं ज्यारी किया आप से क्रोर करके इसके भी बहुत सारे िर्ट करता इस फूर्ण सकते हैं वह ने आप मैने आपको simple trick बताई कि जितना पूछा जाए उससे एक number बढ़ा के उसमें multiply कर दो और आपका answer आ जाएगा false समझो है वो a trend false है that is no need to explain तो इस तरीके से हमारी first exercise पूरी होती है 3.1 आप next video के अंदर वेट करियेगा map को 3.2 3.3 sorry 1.2 और जितनी भी exercise की वो complete कर देगे till then good bye have a nice day thanks for watching